Harekrishna. आज हम srimad Bhagavatam स्कंद एक अध्याय उन्नीस इसके ग्यारहवें श्लोक से पढ़ना शुरू करेंगे। अन्य च देव ऋषि ब्रह्म ऋषि वर्या राजऋषि वर्या अरुणाद्यश्च नाना ऋष्य य प्रवरान समेता नव्यचर्य राजा शीर्षा ववंदे। इनके अतिरिक्त वहाँ अनेकानेक देव ऋषि राजा तथा विभिन्न मुनियों के वंशज विशिष्ट राजा आए थे, जिन्हें अरुणाद्य राज ऋषियों में विशिष्ट कहा जाता है। जब वे सब सम्राट परीक्षित से मिलने हेतु एकत्र हुए तो राजा ने सबको शीश झुकाकर प्रणाम करते हुए समुचित ढंग से उनका स्वागत किया। तात्पर्य, गुरुजनों को आदर करने हेतु सिर को भूमि तक झुकाने की प्रथा अत्यंत उत्तम शिष्टाचार है, जिससे अतिथि अपने आप को अत्यधिक सम्मानित समझते हैं। यहाँ तक कि उच्च कोटि के अपराधी के ऐसा करने पर उसे क्षमा कर दिया जाता है और महाराज परीक्षित तो समस्त ऋषियों तथा राजाओं द्वारा अत्यधिक सम्मानित थे। उन्होंने इन समस्त महापुरुषों का विनीत भाव से स्वागत किया, जिससे वे अपने अपराधों के लिए क्षमा किए जा सकें। सामान्यतया जीवन की अंतिम अवस्था में यह विनीत विधि प्रत्येक संवेदनशील व्यक्ति द्वारा अपनाई जाती है, जिससे प्रयाण के पूर्व उसे क्षमा किया जा सके। इस प्रकार से महाराज परीक्षित ने भगवत धाम वापस जाने हेतु सबकी शुभकामनाएं प्राप्त की। श्लोक नंबर बारह। सुखोपविष्टेष्वथ तेषु भूयः कृत प्रणामः स्वचिकीर्षितं यत् विज्ञापयामास विविक्त चेता उपस्थितो उग्रे अभिगृहीत पाणी। जब समस्त ऋषियों तथा अन्य मनुष्यों ने सुखपूर्वक आसन ग्रहण कर लिया तो उनके समक्ष हाथ जोड़कर खड़े हुए राजा ने आमरण व्रत करने का अपना संकल्प बतलाया। तात्पर्य, यद्यपि राजा ने पूर्व में ही गंगा तट पर उपवास करने का निश्चय कर लिया था, किंतु वहां पर उपस्थित महापुरुषों का अभिमत जानने हेतु नियम पूर्वक अपना निर्णय व्यक्त किया। कोई भी निर्णय कितना भी महत्वपूर्ण क्यों ना हो, किसी ना किसी अधिकारी द्वारा पुष्ट होना चाहिए। इससे बात पक्की हो जाती है। इसका अर्थ यह हुआ कि उन दिनों जो राजा पृथ्वी पर शासन करते थे वे गैर जिम्मेदार तानाशाह नहीं होते थे। वे वैदिक आदेशों के अनुसार संतों तथा मुनियों के प्रमाणिक निर्णयों का पालन करते थे। एक पूर्ण राजा के रूप में महाराज परीक्षित ने अपने जीवन के अंतिम दिनों तक आचार्यों की सलाह लेकर नियमों का पालन किया। राजोवाचः, श्लोक नंबर तेरह। अहो वयम धन्यतमा नृपणाम महत्मानुग्रहणीयशीलः राज्ञां कुलम ब्राह्मण पाद शोचाद दूराद विसृष्टम बत गृह करम।
भाग्यशाली राजा ने कहा, निसंदेह मैं समस्त राजाओं में अत्यंत धन्य हूँ जो आप जैसे महापुरुषों का अनुग्रह प्राप्त करने के अभ्यस्त हैं। सामान्यतया आप ऋषि लोग राजाओं को किसी दूर स्थान में फेंका जाने योग्य कूड़ा समझते हैं। तात्पर्य, धार्मिक नियमों के, के अनुसार मलमूत्र, दोवन इत्यादि को बहुत दूर ले जाकर डालना चाहिए। भले ही घर से लगे स्नानघर, मूत्रालय इत्यादि आधुनिक सभ्यता की सुविधाएं हों, लेकिन उन्हें रिहायशी मकानों से दूर बनाए जाने का आदेश है। यही उदाहरण यहाँ पर उन राजाओं पर लागू किया गया है जो भगवत धाम के मार्ग पर अग्रसर हो रहे हैं। भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु ने कहा है कि जो मनुष्य भगवत धाम जाना चाहते हैं उनके लिए करोड़पतियों के या राजाओं के घनिष्ठ संपर्क में रहना आत्महत्या से भी निकृष्ट है। दूसरे शब्दों में अध्यात्मवादी लोगों लोग सामान्यतया ऐसे मनुष्यों की संगति नहीं करते जो श्री भगवान की सृष्टि की बाह्य सुंदरता द्वारा अत्यधिक आकृष्ट रहते हैं। आध्यात्मिक अनुभूति में उच्च ज्ञान होने से अध्यात्मवादी जानता है कि यह सुंदर भौतिक जगत वास्तविकता का अर्थात भगवत धाम का छाया रूप प्रतिबिंब मात्र है। अतएव वे राजसी ऐश्वर्य या इसी प्रकार की अन्य वस्तु से अधिक मोहित नहीं होते। किंतु महाराज परीक्षित की बात ही कुछ और थी। ऊपरी तौर पर देखने में राजा को एक अनुभवहीन ब्राह्मण बालक द्वारा मृत्यु का शाप मिला था, किंतु वास्तव में उन्हें श्री भगवान ने अपने पास बुलाया था। महाराज परीक्षित के आमरण व्रत का समाचार पाकर जितने अध्यात्मवादी महर्षि तथा योगी वहां एकत्र हुए थे, वे उनका दर्शन पाने हेतु उत्सुक थे, क्योंकि वे भगवद्धाम वापस जा रहे थे। महाराज परीक्षित भी इस बात को समझते थे कि वहां पर जितने ऋषि एकत्र हुए हैं वे उनके पूर्वज पांडवों की भगवत भक्ति के कारण उन पर अत्यंत कृपालु थे। अतएव परीक्षित महाराज अपने जीवन की अंतिम अवस्था में समस्त मुनियों को वहां उपस्थित पाकर अत्यंत कृतज्ञता का अनुभव कर रहे थे और उन्होंने ऐसा अनुभव किया कि यह सब उनके पूर्वज तथा पितामहों के प्रताप के कारण था। अतएव उन्हें गर्व हुआ कि वे ऐसे महान भक्तों के वंशज हैं। श्री भगवान के भक्तों का ऐसा गर्व भौतिक समृद्धि से उत्पन्न दर्प के तुल्य नहीं होता। इनमें प्रथम तो वास्तविक है और दूसरा झूठा तथा व्यर्थ है। श्लोक नंबर चौदह है। तस्यैव मेघस्य प्रावरेशो व्यासक्त गृहेष्वभीक्षणं निर्वेदमूलो द्विजशाप रूपो यत्र प्रसक्तो भयमाशु दत्ते। आध्यात्मिक तथा प्राकृत जगतों के नियंता श्री भगवान ने ब्राह्मण शाप के रूप में मुझ पर अत्यंत कृपा की है। गृहस्थ जीवन में अत्यधिक आसक्त रहने के कारण मुझे बचाने हेतु श्री भगवान मेरे समक्ष इस प्रकार प्रकट हुए हैं कि मैं भयवश अपने आप को संसार से विरक्त कर लूं। तात्पर्य, महाराज परीक्षित यद्यपि महान भक्त पांडवों के परिवार में उत्पन्न हुए थे और यद्यपि उन्हें श्री भगवान का सानिध्य प्राप्त करने हेतु दिव्य आसक्ति की शिक्षा प्राप्त थी, तो भी उन्हें संसारी गृहस्थ जीवन का आकर्षण इतना प्रबल लग रहा था कि उन्हें श्री भगवान की योजना द्वारा विलग किया जाना पड़ा। श्री भगवान विशिष्ट भक्त के लिए ही ऐसी प्रत्यक्ष कार्यवाही करते हैं। महाराज परीक्षित ब्रह्मांड भर से आए श्रेष्ठ अध्यात्मवादियों की उपस्थिति से इसे समझ सके। श्री भगवान अपने भक्तों के साथ निवास करते हैं, अतएव बड़े बड़े संतों की उपस्थिति श्री भगवान की उपस्थिति का सूचक थी। अतएव राजा ने महर्षियों की उपस्थिति को परमेश्वर के अनुग्रह का संकेत मानकर उनका स्वागत किया। श्लोक नंबर पंद्रह है। तम मोपयातम प्रतियंतु विप्रा गंगा च देवी धृतचिक्तमीशे द्विजोपसृष्टः कुहुकस्तक्षको वा दशतवलम गायत विष्णु गाथा। हे ब्राह्मणों, आप मुझे पूर्ण रूप से शरणागत के रूप में स्वीकार करें और श्री भगवान की प्रतिनिधि स्वरूपा माँ गंगा भी मुझे इसी रूप में स्वीकार करें, क्योंकि मैं पूर्व से अपने हृदय में श्री भगवान के चरण कमलों को धारण किए हुआ हूँ। अब चाहे तक्षक नाग या ब्राह्मण द्वारा उत्पन्न कोई भी चमत्कारी वस्तु मुझे तुरंत डस ले, मेरी एकमात्र इच्छा यह है कि आप सब भगवान श्री विष्णु की लीलाओं का गायन करते रहें। तात्पर्य, ज्यों ही कोई परमेश्वर के चरण कमलों में पूर्ण रूप से समर्पित हो जाता है, त्यों ही वह मृत्यु से तनिक भी भयभीत नहीं होता। गंगा नदी के तट पर भगवत भक्तों की उपस्थिति से तथा महाराज परीक्षित द्वारा श्री भगवान के चरण कमलों में पूर्ण शरणागति से उत्पन्न वातावरण यह सुनिश्चित कर रहा था कि राजा भगवत धाम वापस जा रहे हैं। इस प्रकार वे मृत्यु के भय से सर्वथा मुक्त हो गए। श्लोक नंबर सोलह है। पुनश्च भूया भगवद्वत्यनन्ते रति प्रसंगक्ष तदाश्रयेषु महत्सु याम यामुपयामि सृष्टिं मैत्रियस्तु सर्वत्र नमो द्विजेभ्यः। मैं आप समस्त ब्राह्मणों को पुनः नमस्कार करके यही प्रार्थना करता हूँ कि यदि मैं इस भौतिक जगत में फिर से जन्म लूँ तो अनंत भगवान श्री Krishna के प्रति मेरी पूर्ण आसक्ति हो, उनके भक्तों के संगति प्राप्त हो और समस्त जीवों के साथ मैत्री भाव रहे। तात्पर्य, महाराज परीक्षित ने यहाँ पर यह बताया है कि भगवत भक्त ही एकमात्र परिपूर्ण जीव होता है। भगवत भक्त किसी का शत्रु नहीं होता, भले ही उसके अनेक शत्रु हों। भगवत भक्त अभक्तों की संगति में नहीं रहना चाहता, यद्यपि उनसे उसकी शत्रुता नहीं होती। यह भगवत भक्तों की ही संगति चाहता है। यह सर्वथा स्वाभाविक है, क्योंकि समान विचारकों में ही मैत्री संभव है। और भक्त का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है समस्त जीवों के पिता भगवान श्री Krishna में पूर्ण अनुरक्ति। जिस प्रकार एक पिता का अच्छा बेटा अपने समस्त भाइयों से मित्रवत आचरण करता है, उसी प्रकार भगवत भक्त परम पिता भगवान श्री Krishna का अच्छा बेटा होने के कारण अन्य समस्त जीवों को अपने परम पिता से संबंधित देखता है। वह अपने पिता के उदंड पुत्रों को सभ्य बनाकर उनसे ईश्वर के परम पितृत्व को स्वीकार कराने का प्रयास करता है। महाराज परीक्षित निश्चित रूप से भगवत धाम वापस जा रहे थे, किंतु यदि उन्हें ना भी जाना होता तो भी उन्होंने जिस प्रकार के जीवन के लिए प्रार्थना की वह भौतिक जगत के लिए परम पूर्ण विधि है। शुद्ध भक्त कभी ब्रह्मा जैसे महापुरुषों का साथ भी नहीं चाहता है, उसे तो शूद्र जीव की भी संगति पसंद है यदि वह भगवत भक्त हो। श्लोक नंबर सत्रह है। इति स्म राजाध्यवसाययुक्तः प्राचीन मूलेषु कुशेषु धीरः उदण्मुखो दक्षिणकूल आसते समुद्रपत्न्या स्वसुतन्य अस्तभारः। पूर्ण आत्मसंयम से महाराज परीक्षित पूर्वाभिमुख जड़ों वाले कुशों के बने हुए गंगा के दक्षिणी तट पर रखे आसन पर बैठ गए और उन्होंने अपना मुख उत्तर की ओर कर लिया। इसके पूर्व उन्होंने अपने साम्राज्य का समस्त भार अपने पुत्र को सौंप दिया था। तात्पर्य, गंगा नदी समुद्र पत्नी के रूप में विख्यात है। कुश का बना आसन पवित्र माना जाता है। यदि उसे जड़ सहित भूमि से उखाड़ा गया हो और यदि उसकी जड़ें पूर्व की ओर हों तो उसे शुभ माना जाता है। आध्यात्मिक सफलता के लिए उत्तराभिमुख होना और भी अनुकूल होता है। महाराज परीक्षित ने घर छोड़ने के पूर्व प्रशासन का भार अपने पुत्र को सौंप दिया था। इस प्रकार समस्त परिस्थितियां उनके अनुकूल थीं। श्लोक नंबर अठारह है। एवं च तस्मिन् नरदेव देवे प्रायोपविष्टे दिवि देवसंघा प्रशस्य भूमौ किरण प्रसूनेर मुदा मुहुर्द्वंदु भयश्च नेदु। इस प्रकार महाराज परीक्षित आमरण उपवास करने हेतु बैठ गए। स्वर्गलोक के समस्त देवता राजा के इस कार्य की प्रशंसा करने लगे और हर्ष विभोर होकर पृथ्वी पर निरंतर पुष्प वर्षा करने लगे तथा दैवी नगाड़े बजाने लगे। तात्पर्य, महाराज परीक्षित के काल तक भी अंतर्गृह्य यातायात था और महाराज परीक्षित के मोक्ष प्राप्ति हेतु किए जाने वाले आमरण उपवास की सूचना आकाश में उच्च लोकों तक फैल गई, जहां बुद्धिमान देवता रहते हैं। देवतागण मनुष्यों की उपेक्षा अधिक समृद्ध होते हैं, लेकिन वे सभी परमेश्वर की आज्ञाओं के पालक हैं। स्वर्गलोक में भी एक भी नास्तिक नहीं है। इस प्रकार पृथ्वी के किसी भगवत भक्त की वे प्रशंसा करते हैं और महाराज परीक्षित से तो वे अत्यधिक हर्षित थे। अतएव उन्होंने पुष्पों की वृष्टि करके तथा दैवी नगाड़े बजाकर उनका सम्मान किया। कोई भी देवता किसी भक्त को भगवत धाम जाते देखकर हर्षित होता है। वह भगवत भक्त से सदा प्रसन्न रहता है, यहाँ तक कि वह अपनी आधि दैविक शक्ति से भक्तों की सभी प्रकार से सहायता करता है और उनके कार्यों से श्री भगवान प्रसन्न होते हैं। इस प्रकार श्री भगवान देवता तथा पृथ्वी पर स्थित भगवत भक्त के बीच पूर्ण सहयोग की एक अदृश्य श्रृंखला बनी हुई है। श्लोक नंबर उन्नीस। महर्षयो वे समुपागता ये प्रशस्य साध्वित्य अनुमोदमानः ऊचु प्रजान अनुग्रहशील सारा यद उक्तम श्लोक गुणाभिरूपम। वहां पर एकत्र हुए समस्त ऋषियों ने भी महाराज परीक्षित के निर्णय को सराहा और बहुत अच्छा साधु साधु कहकर उन्होंने अपना अनुमोदन व्यक्त किया। स्वभावतः मुनिगण सामान्य मनुष्यों का कल्याण करने हेतु उन्मुख रहते हैं, क्योंकि उनमें परमेश्वर के समस्त गुण पाए जाते हैं। अतएव वे श्री भगवान के भक्त महाराज परीक्षित को देखकर अत्यंत प्रसन्न हुए और इस प्रकार बोले। तात्पर्य, भक्ति में सेवा का पद प्राप्त करने पर जीव का प्राकृतिक सौंदर्य बढ़ जाता है। महाराज परीक्षित भगवान श्री Krishna की आसक्ति में लीन थे। यह देखकर वहां पर एकत्र समस्त ऋषि अत्यंत प्रसन्न थे। उन्होंने साधु साधु कहकर अपनी ओर से अनुमोदन किया। ऐसे ऋषि सामान्य मनुष्यों का कल्याण चाहते हैं और जब वे महाराज परीक्षित जैसे महाअनुभाव को भक्ति पथ पर अग्रसर होते देखते हैं तो उनके हर्ष की सीमा नहीं रहती और वे अपनी शक्ति में जो हैं वे सब आशीर्वाद देते हैं। भगवत भक्ति इतनी शुभ है कि समस्त देवता तथा ऋषि, यहाँ तक कि स्वयं श्री भगवान भी भक्त से प्रसन्न हो जाते हैं।
इसलिए भक्त को प्रत्येक वस्तु शुभ दिखती है। प्रगतिशील भक्त के मार्ग से सभी अशुभ बातें हटा ली जाती हैं। मृत्यु के समय महर्षियों से भेंट निश्चय ही महाराज परीक्षित के लिए शुभ थी और इस प्रकार वे ब्राह्मण बालक के तथाकथित शाप से धन्य हो गए। श्लोक नंबर बीस। न वा इदं राजऋषिवर्य चित्रं भवत्सु कृष्णं समनुव्रतेषु। ये अध्यासनं राजकिरीटजुष्टं सद्यो जहुर्भगवत पार्श्वकामा। मुनियों ने कहा, हे भगवान श्री Krishna की परंपरा का पालन करने वाले पांडुवंशी राज ऋषियों के प्रमुख, यह तनिक भी आश्चर्यजनक नहीं है कि आप अपना वह सिंहासन जो अनेक राजाओं के मुकुटों से सुशोभित है, श्री भगवान का नित्य सानिध्य प्राप्त करने हेतु त्याग रहे हैं। तात्पर्य, अल्पज्ञ राजनीतिज्ञ जो प्रशासनिक पदों पर डटे होते हैं, सोचते हैं कि वे जिन अस्थायी पदों पर हैं वे जीवन की सर्वोच्च उपलब्धि है। अतएव वे उन पदों पर जीवन के अंतिम क्षणों तक चिपके रहते हैं। इन्हें इसका ध्यान कहाँ कि मुक्ति प्राप्त करके भगवत धाम में श्री भगवान के पार्षदों में से एक पद प्राप्त करना जीवन का सर्वोच्च उद्देश्य है। मनुष्य जन्म इसी के लिए मिला है। श्री भगवान ने srimad Bhagavad Gita में हमें कई बार आश्वस्त किया है कि सनातन भगवत धाम को प्राप्त होना सर्वोच्च उपलब्धि है। प्रहलाद महाराज ने भगवान नरसिंह से प्रार्थना करते हुए कहा, हे प्रभु, मैं जीवन की भौतिकवादी शैली से अत्यधिक भयभीत हूँ। मैं आपके इस भयावने नरसिंह देव रूप से तनिक भी भयभीत नहीं हूँ। यह भौतिकवादी जीवन शैली चक्की के पाट के समान है, जिसके द्वारा हम कुचले जा रहे हैं। हम जीवन की विकराल तरंगों के भयावह भंवर में गिर गए हैं। अतएव हे भगवान, मैं आपके चरण कमलों में प्रार्थना करता हूँ कि आप मुझे सेवक के रूप में अपने नित्य धाम में वापस बुला लें। यही इस भौतिकवादी जीवन शैली की सर्वोच्च मुक्ति है। मुझे इस भौतिकवादी जीवन का अत्यंत कटु अनुभव है। मैंने अपने कर्मों के वशीभूत होकर जिस जिस योनि में जन्म लिया है, मुझे दो बातों का पीड़ादायक अनुभव हुआ है। अपने प्रिय से विछोह तथा अवांछित से भेंट। इनके प्रतिकार के लिए मैंने जो उपचार अपनाए वह स्वयं रोग से अधिक भयावह निकले। अतः मैं जन्म जन्मांतर एक स्थान से दूसरे स्थान में फिरता रहा और मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ कि आप मुझे अपने चरण कमलों में शरण दें।
पांडव राजा जो संसार के अनेक संतों से बढ़कर है, जीवन की भौतिकवादी शैली के कटु परिणामों से अवगत थे। वे कभी उस राज सिंहासन की चमक दमक से मोहित ना थे जिस पर वे बैठे। वे सदैव श्री भगवान का सानिध्य प्राप्त करने के हेतु उनके द्वारा पुकारे जाने हेतु उत्सुक रहते थे। महाराज परीक्षित महाराज युधिष्ठिर के सुयोग्य पुत्र थे। महाराज युधिष्ठिर ने अपने पुत्र के लिए सिंहासन छोड़ दिया और इसी प्रकार महाराज युधिष्ठिर के पुत्र महाराज परीक्षित ने अपने पुत्र जन्मेजय के लिए सिंहासन छोड़ दिया। इस वंश में समस्त राजाओं का ऐसा ही संस्कार था, क्योंकि वे सभी भगवान श्री Krishna की परंपरा का पालन करने वाले थे। इस प्रकार भगवत भक्त कभी भी भौतिकवादी जीवन की चमक दमक से मोहित नहीं होते और वे निष्पक्ष भाव से झूठे भ्रामक भौतिकवादी जीवन के विषयों से अनासक्त रहते हैं। श्लोक नंबर 21। सर्वे वयं तावदिहास्महे थ कलेवरम यावदसो विहाय लोकम परम विरजस्कम विशोकम यास्यत्ययं भागवत प्रधानः। हम सभी यहाँ पर तब तक प्रतीक्षा करेंगे जब तक श्री भगवान के प्रमुख भक्त महाराज परीक्षित परमलोक को लौट नहीं जाते, जो समस्त संसारी कलमश तथा समस्त प्रकार के शोक से पूर्ण रूप से मुक्त हैं। तात्पर्य, भौतिक सृष्टि जिसकी तुलना आकाश के बादल से की गई है, उसकी सीमा से परे पर व्योम अर्थात आध्यात्मिक आकाश है, जो वैकुंठ नामक ग्रहों से भरा हुआ है। ऐसे वैकुंठ ग्रह भी भिन्न भिन्न नामों से जाने जाते हैं तथा पुरुषोत्तम लोक, अच्युत लोक, त्रिविक्रम लोक, ऋषिकेश लोक, केशव लोक, अनिरुद्ध लोक, माधव लोक, प्रद्युम्न लोक, संकर्षण लोक, श्रीधर लोक, वासुदेव लोक, अयोध्या लोक, द्वारका लोक तथा अन्य अनेकानेक लाखों आध्यात्मिक लोक जहाँ श्री भगवान अधिष्ठाता है। वहाँ के समस्त जीव मुक्त आत्मा है और उनके शरीर श्री भगवान के समान ही आध्यात्मिक है। वहाँ पर भौतिक कलमश नहीं है, हर वस्तु आध्यात्मिक है, अतएव वहाँ कुछ भी शोक करने योग्य नहीं है। ये लोक दिव्य आनंद से पूर्ण है। वहाँ ना जन्म है, ना जरा है, ना मृत्यु है, ना और ना रोग है। उपर्युक्त समस्त वैकुंठ लोकों में एक सर्वोच्च लोक है जो गोलोक Vrindavan कहलाता है, जो भगवान श्री Krishna तथा विशिष्ट पार्षदों का धाम है। महाराज परीक्षित के लिए यह विशिष्ट धाम पूर्व निश्चित था और वहां पर एकत्र हुए सभी ऋषि इसे पूर्व से ही देख सकते थे। वे सभी महान राजा के महाप्रस्थान के विषय में परस्पर बातें कर रहे थे।
और वे उन्हें अंतिम क्षण तक देखना चाह रहे थे, क्योंकि उन्हें फिर ऐसा महान भगवत भक्त देखने को नहीं मिलेगा। जब श्री भगवान का कोई बड़ा भक्त दिवंगत होता है तो इसमें शोक करने हेतु कुछ नहीं होता, क्योंकि भगवत भक्त का भगवत धाम में प्रवेश पूर्व निश्चित है। लेकिन दुख की बात तो यह है कि ऐसा महान भक्त हमारी दृष्टि से ओझल हो जाता है, अतएव दुखी होने की बात तो है ही। जिस प्रकार श्री भगवान विरले ही हमारे इन आंखों से दिखते हैं, उसी प्रकार महान भक्त भी। अतः महर्षियों ने ठीक ही अपने अपने स्थानों पर अंतिम क्षण तक रहने का निश्चय किया। श्लोक नंबर बाईस। आश्रुत्य तव ऋषिगण वचः परीक्षित समः मधुच्युद गुरुचाव्यलीकम आभाषतेनानाभिनन्द्य युक्तान शुश्रूषमाण अश्चरितानि विष्णु। महान ऋषियों ने जो कहा वह सुनने में अति मधुर, सार्थक तथा यथार्थ रूप से प्रस्तुत किया गया पूर्ण सत्य था। अतएव उन्हें सुनने के पश्चात महाराज परीक्षित ने भगवान श्री Krishna के कार्यकलापों के विषय में सुनने की इच्छा से महर्षियों को अभिनंदन दिया। समागतः सर्वत्र एवं सर्वे वेदा तथा मूर्तिधरा स्त्री पुष्ठे नेहाथ नामुत्र च कश्चनार्थ ऋते परा अनुग्रह मात्मशीलम। राजा ने कहा, हे महर्षियों, आप ब्रह्मांड के कोने कोने से आकर यहाँ पर कृपा पूर्वक एकत्र हुए हैं। आप सभी परम ज्ञान के मूर्ति मक्त स्वरूप हैं, जो तीनों लोकों के ऊपर के लोक सत्यलोक का निवासी हैं। फलस्वरूप आपकी स्वाभाविक प्रवृत्ति अन्य व्यक्तियों का कल्याण करने की है और इसके अतिरिक्त इस जीवन में या अगले जीवन में आपकी अन्य कोई रुचि नहीं है। तात्पर्य, छह प्रकार के ऐश्वर्य हैं: संपत्ति, बल, यश, सौंदर्य, ज्ञान तथा वैराग्य। ये सब मूलतः श्री भगवान के गुण हैं। परम पुरुष के अंश रूप जीवों में ये सभी गुण आंशिक रूप से अधिक से अधिक अठहत्तर प्रतिशत पाए जाते हैं। भौतिक जगत में ये गुण श्री भगवान के गुणों के अठहत्तर प्रतिशत तक भौतिक भौतिक शक्ति द्वारा उसी प्रकार ढके रहते हैं जिस प्रकार सूर्य बादल से ढका रहता है। मेघों से आच्छन्न सूर्य की शक्ति मूल तेज की तुलना में मंद रहती है। इसी प्रकार ऐसे गुणों से युक्त जीवों का मूल रंग प्राय लुप्त रहता है। ब्रह्मांड में लोकों के तीन वर्ग हैं जिनके नाम हैं अधोलोक, मध्यलोक तथा ऊर्ध्वलोक।
पृथ्वी के मनुष्य मध्य लोकों के प्रारंभ में रहते हैं, लेकिन ब्रह्मा जैसे जीव तथा उनके समकालीन जीव ऊर्ध्व लोकों में रहते हैं, जिनमें से सत्यलोक सबसे ऊपर है। सत्यलोक के सभी निवासी वैदिक विद्या में पूर्ण रूप से निपुण होते हैं और इसी प्रकार माया रूपी बादल साफ हो जाते हैं। फलस्वरूप वे साक्षात वेद कहलाते हैं। ऐसे पुरुष संसारी तथा दिव्य दोनों प्रकार के ज्ञान से पूर्ण अवगत होने से संसारी या दिव्य लोकों में कोई रुचि नहीं रखते। वे एक प्रकार से इच्छा रहित भक्त हैं। पार्थिव जगत में उन्हें कुछ भी प्राप्त करना नहीं रहता और दिव्य जगत में वे संयम में पूर्ण रहते हैं। तो फिर वे पार्थिव जगत में क्यों आते हैं? वे श्री भगवान के आदेश से विभिन्न लोकों में पतित आत्माओं का उद्धार करने हेतु मसीहा उद्धारकर्ता के रूप में आते हैं। वे पृथ्वी लोक में आते हैं और विभिन्न परिस्थितियों में मनुष्यों का कल्याण करते हैं। उन्हें इस संसार में भौतिक शक्ति द्वारा भ्रमित सड़ रहे पतित आत्माओं का उद्धार करने के अतिरिक्त अन्य कोई कार्य नहीं होता। श्लोक नंबर चौबीस। ततश्च वह पृच्छ्यमिमं विपृच्छे विश्रभ्य विप्रा इति कृत्य यतायाम सर्वात्मना म्रियमाणेश्च कृत्यं शुद्धं च तत्रामृष्टाभियुक्तः। हे विश्वास पात्र ब्राह्मणों, अब मैं अपने वर्तमान कर्तव्य के विषय में पूछ रहा हूँ। कृपया पूर्ण विचार विमर्श के पश्चात मुझे सभी परिस्थितियों में हर एक के कर्तव्य के विषय में और विशेष रूप से जो तुरंत मरने वाला हो, मरणासन हो, उसके कर्तव्य के विषय में बताइए। तात्पर्य, इस श्लोक में राजा ने विद्वान मुनियों के समक्ष दो प्रश्न रखे हैं। प्रथम प्रश्न यह है कि सभी परिस्थितियों में हर एक का कर्तव्य क्या है, तथा दूसरा प्रश्न यह है कि मरणासन व्यक्ति का विशिष्ट कर्तव्य क्या है। इन दोनों में से मरणासन व्यक्ति विषयक प्रश्न सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि हर व्यक्ति मर रहा है, चाहे वह तुरंत मरे या सौ वर्ष के बाद। आयु की अवधि निरर्थक है, किंतु मरने वाले व्यक्ति का कर्तव्य अत्यंत महत्वपूर्ण है। महाराज परीक्षित ने इन दोनों प्रश्नों को श्रीला शुकदेव गोस्वामी के आने पर उनके समक्ष भी रखा। एक प्रकार से संपूर्ण srimad Bhagavatam द्वितीय स्कंद से लेकर बारहवें स्कंद तक इन्हीं दोनों प्रश्नों से संबंधित है। इनसे जो निष्कर्ष निकला है वह यह है कि भगवान श्री Krishna को की भक्तिमय सेवा ही जीवन में हर एक का स्थायी कर्तव्य है, जिसकी पुष्टि स्वयं श्री भगवान ने srimad Bhagavad Gita के अंतिम अंशों में की है। महाराज परीक्षित पूर्व से इस तथ्य से अवगत थे, लेकिन वे चाहते थे कि समागत महर्षि गण इस विषय में अपना निर्णय एक स्वर से दें, जिससे वे किसी मतभेद के बिना अपना कर्तव्य सुनिश्चित कर सकें। उन्होंने शुद्ध शब्द का विशेष उल्लेख किया है। दिव्य अनुभूति या आत्म साक्षात्कार के लिए विभिन्न दार्शनिकों ने अनेक विधियां बताई हैं। इनमें से कुछ प्रथम कोटि की हैं, कुछ द्वितीय कोटि की और कुछ तृतीय कोटि की हैं। सर्वोत्तम विधि में अपेक्षा की गई है कि मनुष्य अन्य सभी विधियों को त्याग कर श्री भगवान के चरण कमलों की शरण ग्रहण करे और इस प्रकार संपूर्ण पापों एवं उनके फलों से बच जाए। Harekrishna. आज का पठन हम यहीं समाप्त करेंगे और कल हम 25वें श्लोक नंबर से शुरू करेंगे। तब तक आप जपते रहिए Harekrishna Harekrishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरि बोल।